हम सबसे पहले क्या करेंगे यह जो clockwise rotation है यह वाली जो rotation clockwise rotation है उसमें हम तेकिंग movement around the point o लेंगे. 2. ओ के-around हम लोग क्या करेंगे movement लेंगे ठीक है यह जे मारा on. is तो हम क्या लेंगे movement लेंगे तो हमारे पास अगर आप देखें तो हमारे पस क्या अए value है T2 तो इसी के अंदर से पास कर रही है, तो हम मुंमेंट अराउंड O के बाद अर्मारे पास क्या value आएगी? हमरे पास मुंमेंट हम लेंगे तो मुंमेंट की यह value आजाएगी? हमारे पास मुंमेंट की इन clockwise rotation में क्या value आएगी? P L मैं vertical force multiplied by horizontal distance P into upward direction में P मतब लाग रहा है ये P का मतलब क्या है कि anti-clockwise direction में है P L is equal to T1 equal to T1 T1 into B B yes मैं into B क्योंकि T2 जो है हमारी वो O से फिल्क्रम से डूजर रही है तो उसकी वो क्या value हो जाएगी? 0 हो जाएगी तो हमारे पास ये हमारे पास clockwise rotation of the drum then अब इसी तरह anti-clockwise direction होगी तो anti-clockwise direction में हमारे पास अब अगर anti-clockwise direction में देखे हैं तो हमारे पास क्या value आएगी? P L is equal to T2 multiplied by P सही तीक है ये हमारे पास दोनों की torque की value आजाएगी है आप उपर आगे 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 देखें अच्छली हमारा method हम लोग क्या find out कर रहे है? हम breaking torque find out कर रहे हैं clockwise rotation of the drum PL is equal to T1 into V and for anti-clockwise rotation PL is equal to T2 into V It may be noted when the drum rotates in the clockwise rotation at the end of the band attached to the fulcrum O will be slack with the tension 2 T2 जब हमारे पास हमारा clockwise rotation होगी then end of the band attached to the fulcrum O तो fulcrum O का end होगा end point होगा ये हमारे तीक है? यहां क्या होगा यह रिखें यहां हमारे पास T2 है यह हमारे पास T2 आ जाएगा और जब हमारे पास anti-clockwise rotation होगी तो T2 जो है हमारा B point पे attach होगा B point पे होगा ठीक है ठीक है समझ आ गई आप लोगों को ठीक है बेटा समझ आईए थोड़ी बहुत आगी है थोड़ी बहुत अभी थोड़ी बहुत आईगी है आप लोगों को अच्छा अब हमारे पास next क्या है हमारे पास है रूनल लिखा हुआ है कि वें दब्रेग मैंट इस अटेच्ट टे लिवर A and B the force P must act in the upward direction जब A and band B attach होगा लिवर से the force must act in the upward direction in order to tighten the band हम क्या करते है कि हम फोर्स को मेंशा upward position में लगाते हैं क्या सम्टाइब्स ब्रेक्ट इस तरह की अरेंग्मेंट होती है क्लॉक्वाइब्स आप दूर्म यानि कि हमारा जो लीवर होता है वो नीचे होता है ड्रॉम उपर होता है तो उस rotation में हमारे पास जो लोड की value क्या होगी वो downward होगी ठीक है नेक्स्ट हमारे पास है differential brain band breaks अब जो difference क्या है differential band breaks और simple band break आप इसे में क्या difference नज़र आ रहे है आप लोग को इसे क्या difference नज़र आ रहे है के दिफरेंशिल बेंट भाइस को कि दिफेंश नोग बेटा किया दिफिरेंश न वाज़र एक अपर गॉर्से देखें और एक में एक भी बेंटि किलोग गॉर्ट नहीं बिटा, वन ऐख वन-Clockwise तो Simple Band Break में भी था, आप इसे देखें, और से देखें, Simple Band Break दो थी, इसमें भी Clockwise Rotation हो रही थी, एकमें Anti-Clockwise Rotation हो रही थी, Band Break, Simple Band Break, or differential Band Break का क्या डिफोर्स है? मैं, इसमें, इसमें, हमने क्या किया है, इसमें Simple Band Break में, एक extension दे दिया है, इसमें एक extension प्रवाइड कर दिया है, अब आप ओ पॉइंट से देखें, यहां एक extension प्रवाइड कर दिया है, हम लोगों ने, एक A distance दे दिया है, समझाई, Band Break, or Simple Band, differential Band Break में, क्या difference है, कि यहां हमने extension प्रवाइड कर दिया, A distance की, ठीक है, हमने क्या किया, एक बार फिर बता, Simple Band Break, और differential Band Break में, यह difference है, कि हमने एक extension दे दिया, यहां एक lever attached है, यह देखें, O to L, यह दिया दिया, L लिवर का distance है, जा force अपट प्रवाइड कर दिया है, और उसके बाद, O to A, हमारे पास, O to A, हमारे पास, हमने extension दे दे दिया, हमने एक और दिस्टंस इसके पर वाइड कर गिया, बेंट बेंट में, हमारे पास, यह दिस्टंस नहीं था, अब इसी करा हम इसकी clockwise rotation भी निकाल लेंगे, और anti-clockwise rotation भी हम इसकी movement निकाल लेंगे, अगर आप इसकी clockwise rotation, यहां भी clockwise rotation हो रही है, T1, tight side को भी को भोलेंगे, T2, और T2 हम क्या है, slack side को ही भोलेंगे, P जो है हमारा, load applied लग रहा है, और L हमारा distance है, from fulcrum O point से P तक का, तो distance है, हमारे पास, वो क्या है, L है, ठीक है, और T1 हमारी tight side होगी, T2 हमारी light side होगी, angle of the lab, यही हमारा angle of the lab आएगा, ठीक है, अब हमारे पास हमने क्या लेंगे, इसकी clockwise rotation के दुरान, हम इसका वो निकालेंगे, हम clockwise rotation के इसके, हम इसकी breaking torque की value निकालेंगे, तो आप इसकी को देखें, अब इसमें हमारे पास clockwise rotation के दिरहां, तेकिं मुमेट about around O लें, तो हमारे पास क्या आएगा, value क्या आएगी? PL आएगा मैं, PL, PL क्या हमारा clockwise move कर रहा है, ठीक है, और T1 और T2 की direction, हम लोगों ने दोनों की downward ही consider करने हैं, T1 और T2 की direction क्या करने है, हम लोगों लोगों ने downward consider करने हैं, T2 की direction भी downward consider करने हैं, ठीक है, PL, और क्या आएगा, PL, PLUS, T2 A, PLUS T1 B, PLUS T1 B, PLUS T1 B, MINUS T2 A, MINUS, T2 A, is equal to 0, जी, यह आप लोगों देख के तो नहीं बता रहे हैं एक बहूं से, नहीं मैं, ठीक है, अब इसी तरह anti-clock presentation में क्या होता है, कि slack side और जो tight side है, वो move कर जाती हैं, T1 की जगह पे, T1 इस side पे आ जाएगा, क्योंकि हमारी rotation जो है, जब हमारा drum, anti-clock wise rotation में move करेगा, तो हमारी tight side होगी, A point वाली जगह पे हमारी tight side हो जाएगी, तो P वाली जगह पे हमारी slack side हो जाएगी, ठीक है, अब इसका हम movement लेते हैं, हम इसकी movement की ज़रा value लिखते हैं, क्या आएगी value में movement की इसकी? P into? P into? P into clockwise forces को positive ले रहे हैं, यानि vertical force यह P वाली और multi-plot by horizontal distance cell, P into? जी हम जो clockwise forces हैं, हम इसकी positive ले रहे हैं और anti-clockwise जो negative ले रहे हैं, आप anti-clockwise ले सकते हैं, इससे तो बटा कोई difference नहीं होता, यास मैंश जी मैंश तो आप अगर हम लोग देखें, हम आरे पास क्या है, हम आन्टी-clockwise direction जब लेते हैं, तो P into L हमारे पास clockwise direction में हैं, और T to B, T to B भी हमारे पास क्या है, फॉस्टी direction में है, T to B is equal to, हमारे पास next क्या है, T1 A लेक ज़ेते हैं, यानिके negative direction में लेक ज़ेते हैं, T1 A, यह हमारे पास anti-clockwise rotation की value आ जाएगी, ठीक है, अब आप आगे ज़र चलें, यह देखें हमारे पास यही फार्मूले लेका है, clockwise rotation of the drum हमारे पास क्या है, clockwise rotation of the drum हमारे पास, अब यह देखें यह हमारे पास क्या है, clockwise rotation of the drum हमारे पास, यह उसकी वेलियों उन्होंने दी हुई है यह clockwise rotation per drum है ठीक है PL is plus T1 B is equal to T2 A और जिए फार anti-clockwise rotation है अब इसनोंने का है हमारे पास दो conditions थी self-locking break की आपको जाद होगा self-locking break or self-energizing break जब हमाने friction force self-energizing break हमारे पास क्या होती है when friction force help to apply the break is called self-energizing break in case of differential band break मैंने आपको कहा था कि कभी-कभी हमारी cycles while cycles खड़े-खड़े को उनके वो कुद ही attach हो जाती है शू के साथ तो हमारे पास क्या condition आजाती है that is called self-locking break अगर हमारी peak तो value है मैं ये बड़े vehicles में जो break होती है वो कौनसी होती है मैं ट्रॉक वगारे में बेटा आप ट्रॉक बेटा मैंने अभी आपको बताया ना के band break में हमारी कुझे होती है मैं पूछ लगा नहीं मुझे आप ऐसे बताये आप लोगो नहीं पता कि उसमें बड़े बड़े एसिस्टम उसमें हमारी एर बेक होती है चोटे भी होते हाना कि के लोनों वाले में है ये बड़े बड़े जो सकती है आप लोग कोशिच करें कि नेक्स लेक्चर हमारा लास्ट लेक्चर हो तकाल कि नेक्स है मुझे हमारा लास्ट लिगोर एडियू आ से सा तकाल को। अगर 0 है यह वाली इस वाली question को लेंगे पी की value अगर आपके पास पी की value जो है वो 0 है यह देखें यह वाली equation आप लोग पूट करें इसमें पी की value 0 होगी तो t1a-tb is equal to 0 तो t2b is equal to t1a आजाएगा हमारे पस क्या आजाएगा t1a is equal to t2b आजाएगा ठीक है तेन आगे हमारे पस क्या होगा कि t1 over tb t1 divided by t2 equal to a over a divided by b आजाएगा यह वाली value आजाएगी हमारे पास ठीक है अब उन्होंने condition क्या दिये है कि t2 over t1 is less than and equal to b over a t2 over t1 की value है वो हमारी हमेशा less than and equal to b a होनी चाहिए पर clockwise rotation और anti-clockwise rotation हमारे पास t1 over यह मैंने anti-clockwise rotation की value निकाली थी आपके पास यह anti-clockwise rotation की equation ली थी ठीक है anti-clockwise यह वाली value ठीक है इसमें क्या t1 over t2 जो की value हमेशा less than and equal to b over a होगी for a condition of self-locking break यह condition होगी तब हमारी self-locking break कहलाएगी अधर्वाइस मारी self-locking break नहीं होगी self-energizing break नहीं होगी ठीक है किया इसमाज आगे यह कि अधि भुम्ट यहां ये इस चेंपद्रेर्चीbo की यह कि हमारे हमेशा downward direction में एक्ट कर रही है लेकर जब हमारी यह वाली condition आएगी यह वाली shape आएगी तो उसमें हमारे पास the force की वैली हो upward position में एक्ट करेगी तो हमारे पास है band and block break band and block break भी हम आप उसको देखें तो गोर से देखें band break भी उसी तरह की है कि हमारा O से P तक का lever L का distance है उसमें पीज तक डिसनस है और बैंड ही लगया हूँ है इसमें leather के band बने लेकिर इसमें इनोंने क्या है क्या है कि blocks of wood को हमने इंट्रीउस करवादी है यह वान तू थ्री जो आपके पास points नहारा रहे हैं आपके पास यह जो points नहारा रहे है one two or three यह रहें यह वाले जो points नहारा रहे हैं आपको यह वान तू ओ त्री यहां blocks इंट्रीउस करवादी हैं बैंड है हमारा band के अंदर हम लोगों नहीं वान तू थ्री और यह जो dotted area पो नजर आ रहे हैं हमारे पास blocks हमने इंट्रीउस करवादी है इसलव ज़जा से हमने इसको बोला है band and block break हमने क्यों एड करवाए है जब यहां frictional resistance होगी तो ब्लॉक का वियर होगा ब्लॉक में वियर एंट्रीउस्ट होगा अगर हम blocks को change कर देंगे तो हम दुबारा band block break को यूज कर सकते हैं आपको पता है जब हम breaks वगरा यूज करते हैं तो हमारा band जो है अगर हम यहां blocks इंट्रीउस करवादेंगे तो हमारा वियर एंट्रीउस्ट करवादेंगे तो हम अगर ब्लॉक को change कर देंगे तो हमारा band and block breaks जो है हमारा वह new हो जाएगा अब इसमें हमारे पास यह देखें पी क्या है पी हमारे पास पी हमारे पास क्या है लोड लोड हमारा किस direction में लग रहा है अफ़र direction में ठीक है पी हमारे पास load है और T2 हम लोगोंने क्या consider किया था T2 क्या होता है tension on slack side यह slack side mean loose side है ठीक है और हमारे पास यह क्या है tight side T1 क्या है tight side तिक है यह हमारे T1 Tension Tide Side है और 1, 2, 3 यह हमारे पास क्या है? Blocks हैं तिक है और R1 अब हमने यह नीचे एक picture ले लिए block की एक हमने अब हमने consider क्या किया है कि हमारे पास अगर हम एक one block ले लेते हैं हम एक one block को consider करें उसमें हमारे पास देखें अगर हम हमारे पास एक ब्लॉक ले लिया है तो एक ब्लॉक पर हमारे पास साइड पर यह हमारे पास reaction force आगी एक T1 होगा और एक T1 डैश होगी ठीक है और इसका जो कोफिशेंट अफ एंगल होगा यहां हमारे पास यहां जो होगा थीटा तो हम उस दोनों थीटाज को मिला कि हम लोग क्या बोलेंगे 2 थीटा ठीक है हमने एक ब्लॉक कंसिडर कर लिया हमने का इसमें हमारे पास T1 है और T1 डैश है क्योंकि हमारे हर ब्लॉक पर डिप टाइट हो एक T1 और T2 एक्ट कर रही होगी T1, T2, T3, T4 यहीनि कि ब्लॉक 1 पे T1 आक्ट कर रही होगी ब्लॉक 2 पे T2 आक्ट कर रही होगी यहीनि कि ब्लॉक 2 पर T2 आक्ट कर रही अеч़ Heald चैनल रही नमबर आफ ब्लॉक क्ट तक जाएगा ठीक है अब जीन ऴं़े है टेन्शन इन्डेट साइट T2 Tension in the slack side और T1- किया Tension in the band between the first and second block. T1- किया है, हमारे पास Tension in the band between the second and the third block. इसके बाद हमने forces को resolve किया radially and tangentially. हमने block break वाली figure ले लिया है, हमने block break की figure लिया है, तो हमने forces को tangentially किया, resolve किया है. यह वाली T1 into T- यह आप मलिक शिराज बेटा, आप कि तरह आने हुए अंदर हमें? आप हम छोड़ें, उसे वो गुमता रहता है. अच्छा, आप हम लोग यहां क्या करेंगे, यह जो forces act करेंगे, उनके cos theta, sin theta, T1 का, हम इसे resolve करेंगे tangentially and यहां, आपको पता, यहां जो हमारे पास T1, आप अगर इसे देखें, तो T1 cos theta, cos theta हम इसे लिख रही हूँ, ठीके, और यह क्या है? जो नीचे हमारे पास arrow आएगा, यह वाला जो है, T1 sin theta होगा, यह देखेंगे, यहां theta's की value है, तो यह हमारे पास जो है, हमारे पास दो आएगे, T1 cos theta and T1 sin theta. जी बेटा, हमारे पास T1 cos theta और sin theta आएगा, ना? यह जो है, T1 cos theta, एक हमारे पास आएगा, T1 cos theta, और दूसरा हमारे पास क्या आएगा, T1 sin theta, उसको हमने result.